कहते हैं शनी न्याए के देवता हैं, शनी देव न्याय धीश हैं। उनकी कृपा पाने के लिए लोग तरा-तरा के पूजापाथ और उपाय करते हैं। लेकिन श्री कृष्ण की कृपा से हर संकत तल जाता है। फिर चाहे शनी के अशुब प्रभावों, क्या धैया, क्या स्ताड़े साती से मिल रहा कष्ठ हो। शनी के शुब अशुब प्रभावों को कैसे पहचाने, चलिए अब ये भी जान देते हैं। कहते हैं कि जैसा कर्म करोगे, आपको वैसा ही फल मिलेगा। अच्छाई हो या बुराई, शुब और अशुब यही शनी के न्याय के तराजु में जूलते रहते हैं। आपके जीवन में अलग-अलग रूप में शामिल होकर शनी, शुब या अशुब फल देते हैं। इसलिए शनी को कर्म फल दाता कहा जाता है, दंडा धिकारी कहा जाता है। शनी से डर्ना नहीं है, बलकि अपने कर्मों में सुधार करना है। शनी कुछ चीजों में परिशानी का कारण बने रहते हैं। वो हैं रोजगार और सेहत ये दोनों मामले शनी देव ही नियंत्रित करते हैं अगर शनी इन मामलों में परिशानी खड़े कर रहे हूं तो श्रीकृष्ण इन मुश्किलों में आपकी मदद कर सकते हैं शनी वार के दिन तो लोग कहते हैं के दीपक जलाइए, शनी को तेल चड़ाइए, काले उडदान करिये, काला कुत्ता पालिये, बहुत सारे उपाय बतलाए जाते हैं लेकिन हम तो कृष्ण बगते हैं, हम जब कृष्ण के सामित में रहेंगे, जैसे बहुत सी जगे मोबाईल का नेटवर्क नहीं आता है ऐसे ही कृष्ण के चरणों में शनी का भी नेटवर्क नहीं आएगा, उसका प्रभाव उमारे उपर नहीं पड़े गाय के साथ खड़े श्रकृष्ण के चित्र की स्थापना करें, नित्य प्रात उने तुलसी दल डाल कर पंचामरित अरपित करें, इसके बाद श्रकृष्णम श्यरणम ममह का जाप करें, पंचामरित का प्रसाद ग्रहन करें, यह प्रयोग लागता 27 दिनों तक करें श्रकृष्ण की अराधना से श्रकृष्ण से मिल रही पीड़ा खत्म हो जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि शनिदेव ने जो पीड़ा दी उसे सिर्फ श्रकृष्ण ही नहीं हरते, बलकि शनिदेव भी प्रसन्य हो जाने पर पीड़ाओं से मुक्त कर देते हैं, जब व्यक्ति सत्य बोलता है और अनुशासित रहता है, जब व्यक्ति कमजोर और निर्वल लोगों की खूब सेवा करता है, जब व्यक्ति अपने बड़े बुज़ूर्गों की सिवा करता है, जब व्यक्ति फलदार और लंबी ओधी तक रहने वाले पिहन लगाता है, जब व्यक्ति भगवान शिव की या कृष्ण की नियम पूर्वक उपासना करता है, देखिए जो कोई भी अगर श्री किष्ण के भगते हैं, तो उनको शनी परेशान कभी भी करेंगे नहीं, क्योंकि शनी जो है वह नियाय के देवता है, और किष्ण जो है वो करम और धरम के और अर्थ की चीजों को बताने वाले हैं, तो जो नियाय पूर्वर, जो करम से च इनके उपर कश्टिदाई समय आता ही नहीं है, बिना कुंडली और हाथ की रेखाओं को देखे विना भी आप जान सकते हैं, कि आपके जीवन में श्राणी का प्रभाव कैसा है, धर्म के जानकार और जोतिश के विशेशग्यों के मुताबिक कुछ ऐसे संकेत होते हैं, जि तो दरपन दिखाने से ही आपके जीवन के जो कारिये हैं, जो मार्ग में रुकावट हैं, जो चीज़े अटकी होई हैं, तो दरपन मातरे से ही दिखाने से ही आपकी चीज़े जो है शुरू हो जाएगी चलना, आपने देखा होगा कि हमारे ब्रच के मंदिरों में या अन् हमारे जीवन में भी सुन्दरता लेकर आकर आए तो श्री किष्ण भगवान की किरपा पून्ट रूपते आपको प्राप्त होगि कि व्यक्ति दूबला पतला होने के साथ साथ कठो रवानी और सोभाव का बुरा होता है व्यक्ति के बाल रुखे होते हैं व्यक्ति लापारवाह और कामचोर सोभाव का होता है जीवन में निम्न कर्म या गलत कारे में शामिल रहता है कदम कदम पर संघर्ष का सामना करना पड़ता है शनी के शुख प्रभाव व्यक्ति लंबा और दुबला पता होता है, व्यक्ति के बाल घने होते हैं, व्यक्ति अनुशासित और कर्मठ होता है, परिश्रम से आगे बढ़ जाता है, आम तोर पर जीवन के मध्यभाग में अध्यात्मिक भी हो जाता है, कानून, परिवहन या अध्यात्म से संबंध आप कर सकते हैं सरहलुपाई के जरिये ग्रहों के निया धीश को प्रसंद हम तो एक बात जानते हैं कृष्ण वक्ति अशुप शनी कृष्ण से जोड़े होने पर शुप हो जाता है भगवान की जनम पत्री में पूरे 125 वर्षण शनी अन्पूल रहा है तो जो कृष्ण वक् जितना हो सके जब करें राच्री में आप जितना हो सके शुद्धता रखें आप जूफ का कम सहरा लें जहां हो सके जितना हो सके सच्चता के उपर ही आप चलें और साथी साथ में जरूरत मन ब्रक्तियों की आप मदद करें जैसे जैसे आप ये किरिया आप करेंगे तो अशुब शनी भी आपके उपर किर्पा करके ही जीवन से जाएगा शनी के इन उपायों के साथ आप ये भी समझेए कि शनी मित्र हैं, शत्रू नहीं शनी से भै नहीं बलके सूर्य पुत्र को आप अपने आचरन से सदयों के लिए मित्र बना सकते हैं